पती अपनी पत्नी को लेकर आया इसलिए नहीं लाया कि उसे प्यार करता है इसलिए लाया कि खुद तो अपनी लुगाई को कुछ कहने पाता मुझसे कहलवाना चाहता है भई मारत के बच्चों तो खुद बोल अपनी लुगाई को वहाँ सब की टेंप बोल जाएगी कई बार तो मुझे ऐसे लगता जैसे इस देश के पत्यों ने मुझे सुपारी दी हुई हो क्या हम तो कुछ नहीं कहेंगे तू कह दियो हमारी तरफ से या देखा जाये तो इस देश के पत्यों का मैं बेट कर हूँ ये विचारा सोसी समाज जो आज तक उपर ने उठ सका इसको मेरे जैसे ही संतों की आवज सकता है इस देश के पत्यों को एक संत मिला है इसके लिए उसका स्वागत कर सकते हैं पत्नी नहीं देखे बस इस आप से ताली बजाओ और वैसे भी देखा जाए तो आज कल मार्किट में बहुत संत खुम रहे हैं और दूसरे सब्दे में कहूँ तो मार्किट वाले संत खुम रहे हैं जिस संत के पास जो एक ही बात कहएगा माया त्याग दो बहुत क्या करें बहुत मुझे दे दो हर एक चाहता है वो तो करोड़ पती बन जाए और आप बाबाजी बन जाए लेकिन मैं इतना ही कहना चाहता हूँ अभी मैं अमरीका गया मैंने वहां देखा पती पत्नी बहुत प्यार करते हैं सड़क पर चलते चलते प्यार कर लेंगे ट्रेंड में बैठे बैठे प्यार कर लेंगे हिंदुस्तान में तो पती साड़ा गर में प्यार नहीं करता बार गे तो बात छोड़ती चाहे इंतना प्यार करते हैं अमरीका में पती पत्नी कि उनका प्यार का कोटा दो साल में पूरा हो लेता है फिर वो तलाग ले लेते हैं हिंदुस्तानी पती पत्नी सुभए प्यार करेंगे साम को माथ था फोड़े लेंगे तो जिंदिगी बर प्यार का कोटा पूरा ही नहीं हो पाता इसलिए हमारे यहां कहते हैं साथ जन्मों तक साथ निभाएंगे क्योंकि हम एक जन्म में प्यार का कोटा पूरा नहीं कर सकते हसने की बात निया आपको अगले जन्म में दूसरी लुगाई चीह तो इस जन्म में इस वाली को खूब प्यार करो अपना कोटा पूरा कर लो बच भगवान अगले जन्म में दूसरी दे देगा और ने कोटा पूरा करेगा तो सत्तर जनम तक यही मिलने वाली है हसने की बात नहीं है कल से जिस पत्नी को पती प्यार करने लग जाये तो समझ लेना साड़े के दिल में खोट है वो चाहता ही नहीं कि अगले जनम यह बात बता दी अच्छा मैंने रिसर्च की कि इस देश में पती पत्नी से डरता क्यों हमें जितनी भी ताक्ते मिलती हैं सब औरतों से मिलती है पैसा चीए लक्षमी जी के पास जाओ बुद्धी चीए सरस्वती जी के पास जाओ ताकत ची ये दुर्गा जी के पास जाओ आदमी के पास छोड़ा क्या मेरे सुझ में नहीं आया है हमारे संकर भगवान विश्णू भगवान बिलकुल खली बठे एक पावर नहीं दोनों के पास में जिसे कहते हैं ना मिनिस्टर विदाउट पोटफोलियो इसलिए एक जाकर विचारा पाढ़ पर बैठ गया और कपड़े भी कितनी दिये पैनने को देखो इसे गड़े में सांप ओड़ डाल दिया थोड़ी कसर बची थी तो जटा से गंगा और निकलवा दी ठंड के अंदर बीने को मांगा तो विश्पिला दिया ऐसे मैं आदमी टांडाउ नहीं करेगा तो क्या बाहुसरी बजायागा भी से दिसे दूसरे को सेशनाग पर लिटा दिया वो भी समुंदर में दूर दूर तक पिनेगा पाणी भी निसीव नहीं हो सकता अच्छा दोनों बिचारे आपस में रोना भी नहीं रो सकते कि एक पाड़ पर बैठा एक सागर में लेटा है वरना दुखी पती आपस में बात करके मन हलका कर लेते हैं एक हमारी जान को आगया एक करवा चोथ का ब्रत पता नहीं लुगाई कब तोर दे इधर ब्रत टूटा, उधर पती साप कмаiston की पती की जिन्दगी के लिए रखा जाता है इस देश में 100 बरत ऐसे हैं कि पत नहीं नहीं रखे तो पती की सेथ खराब हो सकती एक ब्रत साड़ा ऐसा नहीं बणाया है पती नी रखे तो लुगाई के जो खाम भी हो जाए तो हम तो बदला भी नी निकार सकते हैं। अभी करवाचोथ को घराली बोली सोने का सेड दिला मैंने का मैं तो नी दिला ता बले बरत तोडू के हैं। अंदर से रोटी लियाई बोले ला रहा है कि अभी खाऊं। अमने प्राण जाएंगे लिया या। विदेशों में करवाचोथ के बरत होते नहीं इसलिए वहां तलाख हो जाते हैं। अभी मैंने ब्या की पत्चीसमी वर्ष गाठ मनाई अमरीका में होता तो पत्चीसमी लुगाई की मना रहा होता। करवाचोथ नहीं होता नहीं हमारे यहां पती पत्नी तो रेल की पट्री गीतर हैं मिलो मत साथ जरूर चलना पड़ेगा। अलग इसलिए नहीं हो सकते कि बच्चे स्लीपर बनकर दोनों को जकड़े हुए हैं। ना इसको इधर जाने देते हैं ना उसको इधर जाने देते हैं। अच्छा ही इस देश में हर एक पत्नी पती को एक धमकी जरूर देती है। मैं तो बच्चों की वज़े से टिकी हुई हूँ। वरना कपकी निकल जाती है। अब मैंने अपनी लुगाईशे का मैंने देख सारे बच्चे ब्याली अब तो निकल ले बोले ना जर अब पोते गब या और देख लिए उसने कभी नहीं निकल ला और मैं आप सबसे एक ही बात कहना चाहता हूं जिन परिवारों ने ये बच्चों के स्लीपर मजबूत रख लिए वो पती पतनी खटे रह गए जिनके ये स्लीपर कमजोर हो गए वो पती पतनी भी अलग रह गए